हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एम आई सी क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों मेरा नाम है जयप्रकाश और मैं अपने एम आई सी क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर आपको class 10th के rd शर्मा के बुक का कंप्लीट सॉल्यूशन कराने वाला हूं। तो बच्चों आज का हमारा सेशन rd शर्मा के बुक का सेशन स्टार्ट हो गया है। आप अपने दोस्तों से बता दीजिए कि class 10th के rd शर्मा के बुक का complete solution M I C classes के यूट्यूब चैनल पर जेपी सर के द्वारा कराया जा रहा है। तो बच्चे ये रहा हमारा rd शर्मा। बच्चों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि rd शर्मा बच्चों class 10th के rd शर्मा के बुक का अनसॉल्व एक्सरसाइज का अनसॉल्व एक्सरसाइज का मैं आपको एक एक क्वेश्चन करवाने वाला हूं। यानी बच्चे जितने भी अनसॉल्व एक्सरसाइज दे रखे हैं मैं आपको अनसॉल्व एक्सरसाइज के एक एक क्वेश्चन करवाने वाला हूं। तो बच्चे अगर हम बात करें rd शर्मा के, तो बच्चे rd शर्मा में टोटल 16 चैप्टर दे रखे हैं। बच्चे rd शर्मा में टोटल 16 चैप्टर दे रखे हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं एनसीईआरटी की, तो एनसीईआरटी में आपको 15 चैप्टर देखने को मिलता है। तो बच्चे हम ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ 16 चैप्टर कैसे होते हैं। तो बच्चे अगर हम ध्यान देते हैं ट्रिग्नोमेट्री पर, अगर हम ध्यान देते हैं ट्रिग्नोमेट्री पर, तो यहाँ ट्रिग्नोमेट्री को दो पार्ट में इन्होंने डिवाइड कर रखा है। यानी कि ट्रिग्नोमेट्री को दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। पहला आपका ट्रिग्नोमेट्री रेशियो और सेकेंड is trigonometry identities. तो यहाँ, अ, rd शर्मा के चैप्टर लिस्ट को हमने डिस्प्ले कर रखा है। अगर इनके चैप्टर्स की बात करें, टोटल चैप्टर्स की बात करें तो 16 चैप्टर कैसे होते हैं। First is real number, second की बात करें पॉलिनोमियल, थर्ड की बात करें pair of linear equation in two variable, fourth आपका हो जाता है quadratic equation, fifth number arithmetic progression, six coordinate geometry, फिर है ट्रायंगल्स, फिर है सर्कल, फिर है कंस्ट्रक्शन। और नंबर, अ, 10 की बात करें तो trigonometry ratio and 11 trigonometry identities. Twelfth आप हो जाता है हाइट एंड डिस्टेंस, जिसको हम बोलते हैं एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। 13 की बात करें तो areas related to circle. 14 आपका हो जाता है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। 15 आपका हो जाता है स्टैटिक्स। 16 हो जाता है प्रोबेबिलिटी। तो कुछ हमारे ऐसे भी बच्चे होंगे जो कहेंगे सर हम तो एनसीईआरटी करते हैं, कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो कहेंगे एलिमेंट ऑफ मैथमेटिक्स, और कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो rs Agarwal कर रहे होंगे। तो उनका सवाल होगा, उनका डाउट होगा कि सर अगर हम rd शर्मा के सेशन को ज्वाइन करते हैं, अगर हम आपके rd शर्मा के सेशन को ज्वाइन करते हैं तो हमारा क्या इसमें फ़ायदा होने वाला है। तो बच्चे मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, बच्चे मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप rd शर्मा के बच्चे अगर आप rd शर्मा के टोटल जितने भी हमारे लेक्चर होते हैं अगर उनको ज्वाइन करते हैं तो बच्चे मैं बता दूं कि अगर आप एडी rd शर्मा हमारे साथ कंप्लीट करते हैं तो जो भी एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चन हैं बच्चे, एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चन हैं, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा जो आपसे ना बने। यानी कि rd शर्मा करने के बाद बच्चे, rd शर्मा करने के बाद एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सारे आपसे अच्छे तरीके से बन जाएंगे। यहीं अगर हम बात करते हैं rs Agarwal, कुछ बच्चे rs Agarwal करते हैं, कुछ बच्चे rs Agarwal की बुक करते हैं। तो बच्चे अगर आप rs Agarwal की बुक उठा के देखते हैं, अगर आप rs Agarwal की बुक उठा के देखते हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि rs Agarwal में वही सारे क्वेश्चन दे रखे हैं जो आपके rd शर्मा में दे रखे हैं। तो बच्चे rd शर्मा करने के बाद आपका एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी में जितने क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। दूसरी बात, rs Agarwal अगर आप rd शर्मा करते हैं तो rs Agarwal automatically आपका हो जाएगा। कुछ बच्चे होंगे एक्स्ट्रा बुक करते होंगे, कुछ बच्चे होंगे एक्स्ट्रा बुक करते होंगे। बच्चे मैं आपको बता दूं, अगर आप rd शर्मा, अगर आप rd शर्मा के मेरे सारे लेक्चर अटेंड करते हो तो आप कोई भी बुक रहे एक्स वाई जेड, कोई भी बुक रहे, आप उसके सारे क्वेश्चन आराम से कर जाओगे। कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं रहेगा कि आपसे ना बने, ठीक है। तो ये तो हो गया rd शर्मा करने के फायदे। अगर आप rd शर्मा करते हो, एनसीईआरटी भी कंप्लीट, rs Agarwal भी कंप्लीट, और कोई एक्स्ट्रा रिलेवेंट बुक होता है कोई भी, तो वो सारे आपके कंप्लीट हो जाएंगे। अब बच्चे आप सभी जानते हैं कि class 10th में आपका बोर्ड का एग्जाम होता है। बच्चे आप जानते हो class 10th में, class 10th में आपका बोर्ड का एग्जाम होता है, आपका बोर्ड का एग्जाम होता है। तो बच्चे class 10th में आपका बोर्ड का एग्जाम होता है। मैं आपको बता दूं, अगर आप rd शर्मा के कंप्लीट बुक का सोल्यूशन करते हो तो आपका class 10th में बोर्ड के एग्जाम में full out of full mark gain कर सकते हो। इसके बाद बच्चे हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसके बाद आपका एक एग्जाम होता है 10th level पर, वो आपका होता है N T S C, N T S E। ये बच्चा आपका स्कॉलरशिप एग्जाम होता है। इसका फुल फॉर्म अगर हम आपको बता दें तो नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन। बच्चे इसमें मैथ का जो पोर्शन होता है वो 20 मार्क का होता है। आपका मैथ का जो पोर्शन होता है वो 20 मार्क का होता है। तो बच्चे मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप rd शर्मा करते हो, अगर आप rd शर्मा करते हो तो मैथ का जो पोर्शन होता है एनटीएससी में, नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन में, इसका कोई भी क्वेश्चन आपसे ऐसा नहीं होगा जो ना बने। इसके सारे क्वेश्चन आप आराम से धड़ल्ले से कर जाओगे, ठीक है। उसके बाद आपका हो जाता है ओलंपियाड।
बच्चे ऐसे ही आपका टेंथ लेवल पे टेंथ लेवल पे ओलंपियाड होता है। ओलंपियाड के जितने भी मैथ सेक्शन के जितने भी क्वेश्चन हैं, rd शर्मा करने के बाद आप आराम से कर जाओगे, ठीक है। तो rd शर्मा के करने के क्या क्या फ़ायदे, अगर आप rd शर्मा करते हो तो आपका एनसीईआरटी का जो बुक है वो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद rs Agarwal, चूँकि rd शर्मा में वही क्वेश्चन है जो rs Agarwal में, तो अगर आप rd शर्मा करते हो तो rs Agarwal के जितने भी क्वेश्चन है वो ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, ठीक है। rd शर्मा करने के बाद कोई भी एक्स्ट्रा बुक है वो भी कंप्लीट हो जाएगा और आप बोर्ड में भी अच्छे नंबर पा सकते हो, यानी कि full out full out of full mark पा सकते हो, ठीक है। एनटीएससी है, ये भी आराम से हो जाएगा। तो ये तो हो गया भैया rd शर्मा करने के फ़ायदे क्या क्या हैं। अब हम अपने सेशन को सेशन को बढ़ाते हैं, आगे बढ़ते बच्चे। अब हम बात करते हैं कि हमारे पठन पाठन का पैटर्न क्या होगा, यानी कि जो भी लेक्चर होंगे वो हमारे शेड्यूल क्या होगा, जितने भी लेक्चर अटेंड करने होंगे उसका शेड्यूल क्या होगा। तो बच्चे हम आपको बता दें कि हमारा जो शेड्यूल होगा वो वीक में थ्री डे होंगे, ठीक है। वीक में थ्री डे होने हैं, वो कौन कौन शेड्यूल, मंडे, वेडनेसडे, वेडनेसडे बच्चे और फ्राइडे। बच्चे हमारी CLASSES जो होंगी वो मंडे को होंगे, वेडनेसडे होंगी और फ्राइडे होंगे। ये हमारे लेक्चर का शेड्यूल रहेगा। और नाइन ए एम तक, नाइन ए एम तक आपको सारे लेक्चर अपलोड मिल जाएंगे। ये तो हमारा हो गया लेक्चर के शेड्यूल। अब बच्चे आपको करना क्या है कि हमारी जो भी क्लासें होंगी, जो भी इन तीन दिन में क्लासें होती हैं, उसका आपको क्या तैयार करना है, क्लास नोट्स तैयार करना। बच्चे आपको क्या करना है, क्लास नोट्स तैयार करना है, क्लास नोट्स तैयार। कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि सर हमको पीडीएफ प्रोवाइड कर दीजिए, तो बच्चे मेरे लिए बहुत बड़ी बात नहीं होगी पीडीएफ प्रोवाइड करने के लिए, लेकिन मैं खुद के एक्सपीरियंस से बता दूं कि अगर आप खुद अपना नोट तैयार करते हो, खुद का अगर नोट्स तैयार करते हो तो उससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। यानी कि आपको करना क्या है, आपको एक नोटबुक लेना है। मेरे प्यारे बच्चे, आपको एक नोटबुक लेना है और जो भी मेरी क्लास होती है, जो भी मैं आपको बताता हूँ, वो सारे इसमें नोट्स कर, नोट करना। उसके बाद क्या होगा, मैं डेली का डेली आपको, डेली का डेली आपको बच्चे ten question, maximum ten question homework के लिए दूंगा।
बच्चे मैं आपको गारंटी देता हूँ, मैं आपको इस तरीके से पढ़ाऊँगा कि आप ये मैक्सिमम जो 10 क्वेश्चन हमने होमवर्क के लिए दे रखा है वो सारे क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे। आपको फाइट करना है, 10 क्वेश्चन जो भी है उनको करना है। अगर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका नहीं बनता है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं दूसरा कोई लेक्चर पढ़ाने से पहले, नेक्स्ट डे कोई लेक्चर लेने से पहले मैं आपको जिन बच्चों का ये क्वेश्चन नहीं बना होगा उसको मैं बता दूंगा, उस 10 क्वेश्चन को सॉल्व करवा दूंगा। ये तो हो गया हमारा थर्ड नंबर, पहला हो गया हमारा शेड्यूल हो गया, दूसरा हमको क्लास नोट्स तैयार करना है और थर्ड हो गया डेली का डेली क्वेश्चन। फोर्थ की बात करें अगर हम तो फोर्थ नंबर का क्या करना है, हमको वीकली रिवीजन करना है। वीकली रिवीजन, वीकली रिवीजन। बच्चा ये फोर्थ नंबर का जो पोर्शन है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको मैथ से डर लगता होगा, है ना, मैथ से भागते होंगे, तो उनके लिए ये सबसे आसान आसान तरीका है। बच्चे अगर सारे लेक्चर अटेंड करते हो, डेली का डेली आप लेक्चर अटेंड करते हो, डेली का डेली नो क्लास नोट्स बनाते हो और जो मैंने 10 क्वेश्चन दे रखा है अगर आप उसका प्रैक्टिस करते हो तो बे, बेटा आपको रिवीजन करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अगर आप रिवीजन करते हो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हो, तो मैं गारंटी देता हूं बच्चे कि आपका मैथ बहुत ही अच्छा हो जाएगा। मैथ अच्छा करने के लिए बस नॉर्मल सी बात है कि आप क्या करो, आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का प्रैक्टिस करो, मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन का प्रैक्टिस करो। तो ये तो हो गया हमारे पढ़ने का तरीका, ठीक है। हमको पढ़ना कैसा है हमने सारा बता दिया। अब हम अपने आगे बढ़ते हैं, अब अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद करना क्या बच्चों आपको, अगर कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास rd शर्मा के बुक का, rd शर्मा का बुक नहीं होगा, तो उनके लिए मैं क्या करूँगा कि आपको करना क्या है, आपको सिंपल सा गूगल प्ले स्टोर पे जाना, गूगल प्ले स्टोर पे जाके वहाँ से बच्चे telegram एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। telegram telegram एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सिंपल सा इसको आपको जाना पड़ेगा एम आई सी क्लासेस के ग्रुप में। आप जाके telegram पे एम आई सी क्लासेस को सर्च कर सकते हो और बच्चे आपको ज्वाइन करना है, एम आई सी क्लासेस को ज्वाइन करना है। उससे आपका फ़ायदा क्या होगा बच्चे, उसका उससे आपका ये फ़ायदा होगा कि मैं आपको वहाँ rd शर्मा के बुक का पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ मैं आपको RS Aggarwal के बुक का भी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ मैं आपको एनसीईआरटी के बुक का भी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपको सारे बुक का पीडीएफ मिल जाएगा और आप वहाँ से ढेर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे। सेकंड बात करें, सेकंड बात करें बेटा, सेकंड की बात करते हैं तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके कुछ ना कुछ डाउट होंगे, सभी बच्चे को कुछ ना कुछ डाउट होंगे। तो आप अगर अपने डाउट का सॉल्व चाहते हो, आप अपने डाउट का सोल्यूशन चाहते हो, तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे nine five five four nine zero one zero six two इस नंबर पे अपने डाउट को भेज सकते हैं। यहाँ से आपको अपने क्वेश्चन का सोल्यूशन मिल जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, हमारे Facebook page को हमारे Facebook page को जाके ज्वाइन करना है, ठीक है। Facebook page को ज्वाइन करना है, वो भी एम आई सी क्लासेस के नाम से है, वो भी एम आई सी क्लासेस के नाम से। बच्चे एम आई सी क्लासेस पे फेसबुक ज्वाइन करने से ये फ़ायदा होगा कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन आपके हो चुके हैं, यानी कि बोर्ड एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मैं उन सभी क्वेश्चन का यहाँ जो है सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। अगर आपको कुछ डाउट भी रहता है तो आप ही जैसे बच्चे कुछ ऐसे होंगे जो आपको डाउट को सॉल्व कर देंगे। मैं इन सभी का telegram, WhatsApp और फेसबुक तीनों का लिंक डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो बच्चे ये डिटेल आज भी जो आज जो भी rd शर्मा का रहा वो सारा हमारा इंट्रोडक्शन रहा। नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। पहले तो अपने बेसिक को पढ़ेंगे, जो हमारा बेसिक पहला चैप्टर है रियल नंबर, तो हम नेक्स्ट क्लास में रियल नंबर को स्टार्ट करेंगे। और बच्चे सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप अपने ज्ञान के पौधे के बड़ा सा पेड़ बनाना चाहते हैं तो आप हमारे एम आई सी क्लासेस के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो बच्चे आप आज का सेशन हम यहीं तक रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद, जय भारत।